हेलो दोस्तों, गेट समेशिस में आपका स्वागेत है नेक्स्ट एक्जाम्पल इस तो आपको इस टाइप की कोश्चन को करने के लिए सिंपल सा मैथड है कि पहले आप चेक कर लो कि अगर आप किसी भी नंबर को मतलब अगर किसी भी नंबर को आप डिवाइड करते हो 3 से तो रिमेंडर क्या क्या आएंगे तो अगर आप किसी भी नंबर को डिवाइड करोगे आपका 0, एक आपका रिमेंडर आएगा 1 और आपका रिमेंडर क्या आ सकता है 2, जैसे अगर मैं 3 को 3 से divide करता हूँ, remainder हैगा 0 अगर मैं 4 को 3 से divide करता हूँ remainder हैगा 1, अगर मैं 5 को divide करता हूँ 3 से, तो remainder हैगा 2, और उसके बाद next कौन सा बन जाएगा 6, तो 6 को करोगे तो obviously again 0, तो इस रीके से हमारा loop चलेगा, तो मेरे पास जो है वो remainder बन रहे है 0, 1, 2, इसको बनाने का significance क्या है, इसका use क्या है, इससे आपको पता लगेगी इससे आपको ये पता लगेगा कि कितनी actual में यहाँ पे मेरे पास states बनेंगी कम से कम, exactly states नहीं है, बट कम से कम आपको ये पता लग जाएगी कि इतनी states हो मारे पास बनेंगी, तो एक आपकी state बनगे q0, कि जो भी आपके पास number आएगा, अगर आप उस number को 3 से divide करते हो, और अगर वो exact divisible है, मतलब obviously remainder 0 आएगा, तो आप चाहते हो कि वो q0 पे end हो, then अगर आप चाहते हो कि let's suppose कोई भी number को आप divide करते हो, और उसमें remainder आता है 1, तो आप चाहते हो कि वो string end कहां पे होनी चाहिए, q1 पे, और अगर आप किसी भी number को divide करते हो, 3 से, और remainder आता है 2, जैसे 5 को 3 से divide करो remainder आता है 2, तो आप चाहते हो कि वो end कहां पर होनी चाहिए, मतलब वो string जो है वो end up कहां पर होना चाहिए q2 पर होना चाहिए, तो आप simple से examples इसको start कर सकते हैं तो let's suppose सबसे पहले मैं यहां पर q0 state बनाता हूँ, starting state है मेरी q0 और q0 में अगर हम बात करें obviously यहां पर मैं चाहता हूँ कि 0, मतलब q0 जो है वो मेरा क्या represent कर रहा है, remainder 0 वाली state, और अगर आप simple भी देखो, अगर आप binary string यहां पर बनाओ भी, तो 00, 01, 10, 11, इस तरीके से जो है वो हम जर्नली बनाते हैं तो अगर आप इसको multiple time इसको आगे भी बना सकते हो, तो minimum से minimum कौन सी है, 0 और 0 तो obviously divisible by any number है तो आप कह सकते हो, कि q0 जो है, वो मेरी by default क्या बनेगी, final state यहां पर बनेगी, और जितनी भी 0 आए, मतलब जितनी भी 0 आए, वो सारी की सारी obviously क्या है, 0 जो है वो divisible by 3 तो है, 0 तो divisible by any number है, तो यानि आप जितनी मर्जी 0 जाती जाए, आप उसको चाहते हो, कि वो q0 पे ही end up होनी चाहिए, मतलब 0, 0, 0 अगर आती है, तो 0, 0, 0, 3 बार आए, चार बार आए, आप चाहते हो, कि वो 0 है q0 पे end हो जाए, ताकि वो accept हो जाए, next अगर आता है, let's suppose आपका 1 अगर यहाँ पे आता है आपका 1, तो 1 आते ही आप क्या चाहते हो, 1 आते ही आप चाहते हो, कि उसको q1 state पे ले जाए, मतलब, let's suppose हमारे पास जो है, 0, 0, 0 पे तो obviously वो accept हो ही रहे, 0, 0, 1 मतलब आपकी जो next string आ रही है अगर let's suppose अकेला 1 आता है, या जैसी 1 आया, आप उसको q1 state पे ले गए, q ताकि जितनी भी 1 वाली जिसमें भी remainder 1 आये, वो end up कहां पे होनी चाहिए, q1 पे होनी चाहिए, next हमारे पास remainder क्या बन रहे, next remainder हमारे पास बनेगा 2, क्योंकि एक remainder 0 एक 1 और एक 2, और 2 को binder में कैसे represent करते हैं, 2 को हम represent करते हैं, 1 0 से, तो 1 already हो गया, 0 आप और बना दो, तो ये बन गी आपकी q2 state, जब भी आपका remainder आएगा 1 0, मतलब जब भी आपका remainder आएगा 2, तो हमेशा वो end कहां पे होगा, q2 पे end होगा, जैसे, अगर let's suppose आप लेते हो 5, 5 जो है वो क्या है, 101, अब देखो, 1 0, q2 पे आप end करना चाहते हो, q2 पे end करने के लिए, obviously आपने q0 जो है, वो 1 पे तो यहाँ चला गया, 0 पे यहाँ चला गया, q1 0 पे यहाँ चला गया, लेकिन q1 1 पे कहां जाना चाहिए, 1 पे कहां जाना चाहिए, let's suppose अगर आप इसको design करना चाहते हो, simple सा fund है अगर आप 1, 1 लेते हो, 1, 1, तो 1, 1 के case में obviously 1, 1 को अगर आप decimal में लिखते हो, क्या आएगा, 3, तो 3 divide by 3 करोगे, तो answer क्या आएगा आपका, 0, यानि आप चाहते हो कि अगर 1, 1 आता है, तो end कहां पी होना चाहिए, Q note पे end होना चाहिए, तो Q note पे end कैसे करवाओगे, पहले 1 के लिए आप Q 1 पे चलेगे, अब यहां पे अगर आप self loop बना दो गए, या इधर लेके जाओगे तो obviously वो terminate होगी नी, वो also divisible, तो देखो 1, 1, 1, 1, तो देखो यह भी accept हो रही है, तो Q note आपका 0 पे चला गया, 1 पे इधर चला गया, fine, Q 1, 0 पे इधर गया, 1 पे इधर गया, यह भी fine हो गया, Q 2, अब Q 2 को आपको complete करना, तो Q 2 को complete करने के लिए, यहां पे अगर मैं let's pose लेता हूँ, सबसे पहले 1 1, जो मैंने example पहले लिया था 1, 0, 1, 1, 0, 1 क्या है, 5 अब 5 divide by 3 करोगे, तो remainder क्या आएगा 2 यानि आप चाहते हो कि 1, 0, 1 end कहां पे होनी चाहिए, 1, 0, 1 का end होना चाहिए Q 2 पे, तो कैसे करोगे 1 पे यहां चली गई, 0 पे आप Q 2 पे पहुँच गए, अब 1 आप ते ही आप चाहते हो कि मैं इसी state पे रहूँ तो इसी state में रखने के लिए आप क्या करो, self loop बना दो, तो देखो 1, 0, 1, आपकी state में रहोगे Q 2 में और देखो 5 divide by 3 obviously remainder is 2, that is fine, now 0 अब 0 के लिए आपको क्या करना है 0 के लिए आप let's suppose अगर लेते हो string 1, 0, 0 1, 0, 0 क्या है, 4 अब 1, 0, 0 को divide करोगे let's suppose 1, 0, 0 that is 4, divide by 3 करोगे, तो remainder आएगा 1 तो आप चाहते हो, इसको आप end कहां पे करना चाहते हो Q 1 पे, तो कैसे करोगे 1, 0, 0 तो 0 के लिए आप क्या करोओ Q 1 पे ले जाओ ताकि 1, 0, 0 आए महलों 4 divided by 3, तो end कहां पे होने चाहिए यहां पे, अब आप कोई भी string बनालो क्योंकि यह सारी जो है, वो DFA आपका complete हो चुका है, let's suppose अगर मैं लेता हूँ 1, 1, 0, 0 1, 1, 0, 0 is what? 12 12 divided by 3 करोगे, तो answer क्या हैगा? 0, तो देखो 1, 1, 0, 0 Yes, it is fine, अगर आप let's suppose लेते हो यहां पे, 1, 1, 1, 0 1, 1, 1, 0 That is 14, तो 1, 1, 1, 1, 0 देखो, 1, 1, 1, 0 कैसे? 1, 1, 1, 0 तो देखो, 14 divided by 3 answer क्या रहा है? 2, remainder क्या हैगा 2 तो आप कहां पे end कर रहे हो? Q2 पे end कर रहे हो So this is how you have to design not only divisible by 3 आप कोई भी question जो है चाहे divisible by 4, divisible by 5 कोई भी question इस तरीके से जो है वो solve कर सकते हो Thank you